Hello my YouTube family, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो मैं भी बहुत अच्छी हूँ। पहले तो आप सबको मेरे और मेरे पूरे परिवार की तरफ से मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, मकर संक्रांति के त्यौहार की शुरुआत होती है हमेशा सुबह उठते ही सबके नहाने से। और मैं नहा चुकी हूँ और आज काफ़ी ठंड भी है और बाहर तो बहुत ज़्यादा कोहरा है और उस कोहरे को देख के इन दोनों का दिल तो बिल्कुल नहीं कर रहा है नहाने का। तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ पहले बाहर का मौसम। और ये देखिए बाहर कितना कोहरा है, आज कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो अब ठंड तो रहेगी, फिर भी नहाना तो पड़ेगा, <laughs> त्योहार है तो। तो नहाने के बाद ही सारे काम करूँगी आज मैं। मैं तो नहा चुकी हूँ खैर, इन दोनों को अभी पानी हो रहा है गर्म, उसके बाद ये दोनों भी नहा लेंगे और तब तक मैं बाकी के काम कर लेती हूँ। फिर मिलते हैं आपसे। ये बच्चा सबसे लेट नहाया है। और क्यों नहाया सबसे लेट?
जिसको चोट लगी होती है वो लेट ही नहाता है सबसे।
अच्छा,
हाँ,
कहाँ लगी चोट?
यहाँ पे लगी है।
अच्छा, और क्यों लगी थी चोट?
आ, मैं खेल रहा था।
अब उछल कूद करेगा, चोट मुझे लगेगी, इसको नहीं, है ना? उछल कूद क्यों करता है ठंड में इतनी?
अरे खेल सब तो खेल में एक जगह बैठ के थोड़ी खेलते हो।
बेटा ठंड में एक जगह बैठ के खेलना होता है, वरना अभी बीमार नहीं हो गया था।
जब मैं घर में थोड़ी तो मैं घर में थोड़ी सा स्कूल में था ना, गेम्स पीरियड था। हफ्ते में तीन बार तो गेम्स पीरियड मिलता है।
तो खुद ही तो उस दिन कह रहा था ठंड में छोटी सी चोट में इतना दर्द क्यों होता है, अब पता चला क्यों होता है?
हुआ ही नहीं मुझे।
हुआ ही नहीं दर्द। अच्छा, ये दवाई कौन लगवा रहा था बार बार चोट पे? हम्म
वो तो मैं ऐसे लगवा रहा था, अजीब सी दिख रही थी, सही हो जाएगी।
अच्छा, दर्द नहीं हो रहा था।
हाँ,
ये बता, इतना बड़ा हो गया तो कंघी अभी तक खुद से क्यों नहीं करता है?
मैं जब मन करता है तब खुद से करता हूँ, जब नहीं करता तो आपसे कराता हूँ।
अच्छा, और मन कब करता है तेरा?
जब कहीं घूमने जा रहे होते हैं।
हम्म उस दिन तो फटाफट से रेडी हो जाता है ना, बस कहीं घूमने का नाम ले दो, फुर्ती से रॉकेट की स्पीड से रेडी होता है फिर ये।
अगर अपनी छत पे चलते हैं, धूप निकल रहा है यार।
हम्म हम्म ये छोटा बेबी बन के देखो।
चले भाई छत पे। चुन्नू मुन्नू चुन्नू मुन्नू, ठंड लग रही है।
अभी डिलीट करता हूँ वीडियो।
तो फ्रेंड्स, अभी मैं आपको सीधा शाम को चार बजे मिल रही हूँ। और ज़्यादातर तो ये होता है जो संक्रांत पे है, जो भी खाने पीने का जो भी बनाना होता है हमें, वो हम सुबह सुबह ही बनाते हैं, सुबह नहा धो के। लेकिन आज थोड़ा सा दिक्कत हो गई थी, एक तो ये कि मम्मी के कान में हो गया था थोड़ा दर्द और वो उन्होंने हमें बताया नहीं, खाना पीना खा के <laughs> सुबह नाश्ता करके वो हमें बिना बताए ही हेल्थ सेंटर चली गई दवाई लेने। और churma जो है वो हमें <laughs> खाना था मम्मी के हाथ का ही, और मैंने बोला भी था गुलशन को चलो मम्मी नहीं है तो मैं बना देती हूँ, पर इनको भी मम्मी के हाथ का ही खाना था, तो हमने इंतज़ार किया और मम्मी आई काफ़ी लेट, तो इस चक्कर में हम थोड़ा लेट हो गए। और बहुत देर इंतज़ार करने के बाद करीब दो बजे मम्मी घर आई, लेकिन थोड़ी देर बाद ही उनके आने के हमारे जो हैं पड़ोस में एक रिलेटिव रहते हैं इनके गांव के, उनका फ़ोन आ गया कि उनकी जो दादी हैं घर में उनकी काफ़ी तबीयत ख़राब हो गई है और कोई भी जेंट्स घर में नहीं था, तो गुलशन उनको लेके हॉस्पिटल चले गए, तो इसमें भी काफ़ी टाइम लग गया। तो बस गुलशन वहाँ से आए थे तो उसके बाद ही मैंने फटाफट से आटा गूंदा और मम्मी भी आ गई थी छत पे। तो अभी देख रहे हैं आप लोग शाम हो ही गई है लगभग, सूरज मतलब अब तो सर्दियां हैं तो चार बजे के करीब सूरज <laughs> लगभग ढलने वाला ही हो जाता है। फिर भी हमने फटाफट से बनाया, मैंने रोटियां बना बना के दी मम्मी को और मम्मी यहाँ बना रही है हमारे लिए churma. कोई नहीं, देर सवेर कोई नहीं, बना ही लिया हमने।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो की जो स्टार है वो है यहाँ। आप लोग मेरी वीडियो में मम्मी को बहुत कम देखते होंगे, लेकिन आज की वीडियो मम्मी के बगैर पूरी होनी ही नहीं थी, क्योंकि मम्मी बना रही है यहाँ गुड़ का churma. और जो है संक्रांत के दिन हमेशा मम्मी ही बनाती है, क्योंकि मैं कितना भी कोशिश कर लूँ लेकिन मैं जो मम्मी के हाथ में स्वाद है इस चूरमे का वो मैं कभी बना ही नहीं पाती हूँ, इसीलिए ये churma तो हम मम्मी से ही बनवाते हैं। तो मम्मी, आप गांव में कैसे बनता था आपके गांव में ये?
बहन सबको राम राम। बहन हमारे गांव में बस पूछो मत, इतना churma बनाते थे हम, दस पंद्रह बंदे थे और सब, हम छह बहनें दो भाई, और हमारे चाचा चाची माँ बाबूजी मेरी दादी, और फिर सब हम उखड़ में कूटते थे उसको।
<laughs> और कितने बहन भाई थे आप? हम्म मतलब इतने सारे लोग थे घर में, अगर हाथों से बनाते तो मतलब काम चलता ही नहीं, इसीलिए उखल और मूसल में, मूसल से, मूसल होता है ना मम्मी, उससे बनाते थे ढेर सारा churma.
हाँ,
बड़ा परिवार होता था पहले, आजकल तो हमारा तो आप लोगों को पता ही है चार लोगों का परिवार है बस, तो इसीलिए हमारा तो चल जाता है, लेकिन उस टाइम ऐसा नहीं होता था।
और उसमें ना देसी घी भैंस का, और मेरी दादी ना भर भर पड़िया, पड़िया होता था लोहे का, वो पड़िया भर भर के डालती थी सबके आगे, कोई कितना ही घी खाओ।
हाँ, और पहले तो देखो शुद्ध घी मिलता था, आजकल तो नहीं मिलता है वो, लेकिन फिर भी काम चलाओ हम बना लेते हैं। और आज हम बिल्कुल देसी तरीके से बना रहे हैं चूल्हे की रोटियों का churma. पहले तो हम हमेशा गैस की रोटी का ही बनाते थे, लेकिन आज हमने सोचा पूरा प्रॉपर गांव वाली फीलिंग लेनी है, इसीलिए हमने आज पूरा सब कुछ उसी तरह से बना रहे हैं। ये देखिए,
अब ये देखो तीन रोटियों का churma,
हम्म
यही खाना है इन्होंने। पहली तो ये तो इतना एक के आगे गले था और उसने रख देते, खाया जाता तो खा लेते, नहीं रख देते उठा के कि वो बाद में गरम करेंगे खाएंगे।
और जितना अभी मम्मी ये चूरमा मतलब बना रही हैं, तीन रोटियों का बना रही, इतना तो पहले एक बंदा ही खा लेता था, लेकिन वो ये ना आजकल की जनरेशन नहीं खा पाती है पहले की तरह, क्योंकि इतना घी तो आजकल बच्चे भी नहीं खा पाते हैं। बच्चे क्या, हम ही नहीं खा पाएंगे, लेकिन पहले के लोग खा लेते थे। तो क्या
अरे असली स्टार तो इधर है उसका ब्लॉग का।
जैसे इतना शोर आ रहा है
<laughs> और ना आज थोड़ा मैं अब वो सोच रही थी आप लोगों से ऐसे बातें चीतें करके तब हम वीडियो बनाए, लेकिन हमारे यहाँ चल रहा है वीडियो में <laughs> बाहर गली में खुदाई का काम, क्योंकि सीवर लाइन डल रही है तो इसलिए अभी शोर हो रहा है।
मैं जब मुझे क्यों नहीं दिखा रहे?
यार, मोर आए हुए इधर।
जब तक मैं नहीं आऊँ ब्लॉग में, ब्लॉग पूरा कैसे हो सकता है?
तो हमारा चूरमा भी यहाँ बन के रेडी होने वाला है। ये देखिए, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ
नहीं तो मोर
कहाँ।
वो नहीं है।
तो अभी हम ज़्यादा बातें नहीं कर पाएंगे क्योंकि पीछे बहुत शोर आ रहा है। तो अभी हम पहले चूरमा बन जाता है, खाते हैं, फिर आप लोगों से बातें करते हैं।
थोड़ा नीचे दे और नीचे जा, थोड़ा थोड़ा सबने दिमाया बाबा ने,
मेरा नाम क्यों रखवाया?
जाओ बाबा के जुमा के आ।
सबके लगा दिए मुंह के, गणेश के, लक्ष्मी के, भोले बाबा के।
तो जैसा कि आप लोगों को मैंने पहले भी बताया है, जब भी हमारे घर में कुछ भी त्योहार पे या वैसे भी कढ़ाई चढ़ती है या कुछ मीठा बनता है या कोई भी मेहमान आए, जब भी कोई मीठा लाता है, तो सबसे पहले वो हमारा जहाँ पे मैंने बताया है, जहाँ पे हमारा पानी का स्रोत है, वहाँ पे ज़रूर भोग लगता है सबसे पहले। तो अभी रिहान वही चढ़ाने गया है। तो ये हमेशा ज़्यादातर ये काम रिहान रिहान ही करता है। अब पहले मम्मी भी कर देती थी और अभी भी कर देती हैं, वैसे रिहान कर देता है ना।
बस ऐसा रहने दो।
बढ़िया बन गया।
हाँ बन गए
तो हमारा चूरमा बन गया है। मैं बर्तन लेके आऊं?
लिया।
तो जी हमारा बिल्कुल प्रॉपर देसी स्टाइल का गुड़ का चूरमा बनके रेडी हो गया है और ऊपर से इसमें घी भी डालेंगे। उसके लिए हमने चूल्हे में थोड़ी सी आंच में एक कटोरी में घी डाल के रख दिया है। घी के बिना तो काम नहीं चलेगा।
आ जाओ, जिस जिसको चूरमा खाना है आ जाओ जल्दी से फटाफट।
आ गए आ गए आ गए।
मैं
इधर खाऊंगा मैं तो,
अरे बैठो बैठो।
मेरे को इधर दे।
ये तेल है,
तेल नहीं है, घी है देसी।
मेरे को तो सबसे कम वाला देना।
अब मैंने तो सबका एक साथ ले लो,
इससे मीठा खाया ही नहीं जाता है ज्यादा।
मैं तो हाथ से ही खाऊंगा, हाथ से खाते हैं रेहान चूरमा।
मैं तो चम्मच से।
मैं चम्मच भी दे दे रेहान, पकड़ी,
बढ़िया बने हो।
आप तो हाथ से खाते थे।
हाथ से खाऊंगा।
खाली फिर ये सीढ़ हो गया।
हम्म।
इस बार ये पहली बार ही हुआ है कि संक्रांत के दिन हमने शाम के टाइम churma बनाया है, वरना हम हमेशा सुबह सुबह ही बना लेते हैं। सबसे पहले नहा धो के हम churma ही बनाते हैं और सुबह सुबह सब वही खाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सबको ये वीडियो और हमारी छोटी सी फैमिली कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।